मेरे प्यारे देशवासियों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमारी सेनाएं देश की अखंडता और संप्रभुता की रक्षा के लिए हमेशा अपने तन मन से तैनात रहती हैं। अब तक लड़े गए युद्धों में अपनी बहादुरी एवं रण कौशल का परिचय देना हो या सीमा पार से हो रही आतंकी गतिविधियों का मुकाबला करना हो या फिर विभिन्न आपदाओं में नागरिकों की सहायता करनी हो, हमारी आर्म्ड फोर्सेस ने हमेशा प्रशंसनीय काम किया है। मातृभूमि की सेवा में हमारे सैनिकों के बहुमूल्य योगदान के स्मरण और सम्मान में हर साल 7 दिसंबर को सशस्त्र सेना झंडा दिवस मनाया जाता है और साथ ही देश भर में दिसंबर का महीना गौरव माह के रूप में मनाया जाता है। साथियों, राष्ट्र रक्षा में अब तक हमारे अनेक योद्धाओं ने अपना सर्वोच्च बलिदान दिया है और अनेक सैनिक शारीरिक रूप से अक्षम भी हुए हैं। देश के एक जिम्मेदार नागरिक के रूप में इन सैनिकों, वीर नारियों और अनाथ बच्चों और उनके आश्रितों के प्रति हमारा भी एक बड़ा दायित्व बनता है। इनकी सहायता, देखभाल, पुनर्वास, चिकित्सा आदि के लिए यथासंभव वित्तीय सहयोग करना प्रत्येक नागरिक का नैतिक दायित्व है। हम आज़ादी के 75 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं। यह महोत्सव हमें अपने वीर सैनिकों और परिजनों के प्रति कृतज्ञता ज्ञापित करने का अवसर प्रदान करता है। मैं आप सभी से निवेदन करता हूं कि आप खुले मन से हमारे वीरों और उनके परिजनों की सहायता के लिए आगे आएं और जितना बन पड़े armedforcesflagday fund में अपना योगदान देकर उनके प्रति अपनी कृतज्ञता ज्ञापित करें। अभी हाल ही में armedforcesflagday fund का एक डेडिकेटेड पोर्टल लॉन्च किया गया है, जिसके माध्यम से कहीं से भी अपनी स्वेच्छा से यथासंभव योगदान किया जा सकता है।